Hello students, तो कैसे हैं आप सब। हमने स्टार्ट किया था B pharmacy second semester biochemistry unit number three, जहां पर हमने स्टार्ट किया था डिसऑर्डर ऑफ लिपिड मेटाबॉलिज्म, जिसमें हमने कवर किया था hypercholesterolaemia, atherosclerosis and fatty liver. आज का आपका लेक्चर है ओबेसिटी के ऊपर। जनरली ओबेसिटी से टू मार्क्स का ही क्वेश्चन बनता है, फिर भी मैं आपको पांच मार्क्स का सफिशिएंट कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड करूंगा, ताकि अगर क्वेश्चन बड़ा भी आ जाए तो आप लिख सके, ओबेसिटी को अच्छे से एक्सप्लेन कर सके। तो आपको एक्सप्लेनेशन ध्यान से सुनना है, NOTES तो आपको वैसे भी TELEGRAM से मिल ही जाएंगे। तो चलो बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। अगर आपको पुराने लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको NOTES की रिक्वायरमेंट है तो मैंने TELEGRAM चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखो, टॉपिक का नाम है ओबेसिटी। जनरली अगर मैं ओबेसिटी को हिंदी में बोलूं तो मतलब है इसका मोटापा। जैसे कोई भी एक मोटा सा इंसान मैंने बना दिया, ये इतना बड़ा इसका पेट, इतने बड़े इसके पाँव, तो ये क्या है? ये ओबेसिटी का शिकार है, ठीक है। अब ये ओबेस्ड क्यों है, ये मोटा क्यों है, तो वो आज अपन पढ़ने वाले हैं कि ओबेसिटी होती क्या है, ओबेसिटी होने से क्या क्या दिक्कत है, किस पर्सन को ओबेसिटी होती है, इसके ट्रीटमेंट क्या है, इसके सिम्टम्स क्या हैं, सब कुछ अपन देखने वाले हैं इस लेक्चर में ओबेसिटी का। तो ओबेसिटी एक ऐसी कंडीशन है जिसमें एबनॉर्मल इंक्रीज होता है हमारे वेट में। हमारा जो वजन है वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि सर सांस भी लूं तो ऐसा लगता है दो ग्राम वजन बढ़ गया, ठीक है। तो वो ओबेज लोग कहते हैं, जो मोटे लोग होते हैं उनको लगता है कि यार मैं सांस भी लूंगा तो वजन बढ़ जाएगा। तो आज डिटेल में पढ़ेंगे ओबेसिटी को, ध्यान से सुनना, जो ओबेस्ड है उसको कैसे अवॉइड करना है ओबेसिटी को। Due to excessive deposition of fat in adipose tissue, हमारी बॉडी में जो एडिपोज टिश्यू है, suppose this is adipose tissue, okay, इस एडिपोज टिश्यू में एक्सेसिव फैट का डिपोजिशन हो जाता है। ये जो है रेड कलर से मैंने बताया फैट, तो एडिपोज टिश्यू में एक्सेसिव फैट का डिपोजिशन होता है और इस कंडीशन में क्या होता है, मोटापा आता है, ओबेसिटी आती है। ओबेसिटी किसका रिजल्ट है? Obesity is the result of over eating, बहुत ज्यादा खाना। तो पहले भाइयों खाना कम करो, इनटेक ऑफ कैलोरी, बहुत ज्यादा डाइट ले रहे हैं, भर भर के खाना खा रहे हैं, ठीक है। लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी, खाना खा के सो रहे हैं, कोई फिजिकल एक्टिविटी करने का मतलब ही नहीं है। तो इन सब कंडीशन में होता है। On consuming every seven calorie one gram of fat deposit and one gram of body weight increase. अगर आप सात कैलोरी भी खाते हो तो एक ग्राम फैट डिपॉजिट होता है और एक ग्राम बॉडी का वेट बढ़ता है। अब कुछ पतले लोग होंगे बहुत, वो कहेंगे सर मैं इतना खाता हूँ तो भी मुझे नहीं लगता, ऐसा क्यों?
तो आप ना प्रोटीन डाइट खाओ, आप एक काम कीजिए, आप जो है खाना खाने के बाद पानी पीना बंद कीजिए, क्योंकि जैसे आप यहाँ पर सपोज करो आप यहाँ पर खड़े हैं और आप बहुत ही पतले हैं और आप बहुत ज़्यादा खाते हैं तो भी आप मोटे नहीं हो पा रहे, तो आप खाना खाने के साथ पानी ना पीजिए, खाना खाने के आधे घंटे बाद पानी पीजिए, क्योंकि स्टमक में जब ये फूड जाएगा तो वहाँ पर क्या होगा, गैस्ट्रिक जूस और डाइजेशन होगा फूड का, तो फूड का डाइजेशन होने के बाद पानी पीजिए। कई लोग क्या करते हैं कि खाना खाते टाइम ही पानी पी लेते हैं, तो उस दौरान डाइजेशन सही से नहीं हो पाता फूड का, और डाइजेशन नहीं होगा तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, और एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, जब शरीर को कुछ लगेगा ही नहीं तो कितना ही खा लो। तो ये भी एक कंडीशन होती है। और भी बहुत सारे हैं केसेस जिसमें ये भी करते हैं तो भी वो पतले ही रहते हैं। तो सबकी अपनी अपनी इम्यूनिटी, सबकी अपनी अपनी मेटाबॉलिज्म रेट होती है, ठीक है। जो लोग पतले हैं वो नमक कम खाएं, उससे भी मेटाबॉलिज्म रेट अफेक्ट होती है। तो अपन आ जाते हैं अपने टॉपिक पे वापस। अपन ने देखा ओबेसिटी क्यों होती है, क्योंकि फैट का डिपोजिशन हो जाता है एडिपोज टिश्यू में। बहुत ज़्यादा आप खाना खा रहे हो या आपने फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं करी, तो बॉडी मास इंडेक्स होता है या फिर बीएमआई बोलते हैं इसको शॉर्ट में। तो बीएमआई से हम क्या निकालते हैं, बीएमआई का मतलब होता है बॉडी मास इंडेक्स। इसको दो मार्क्स में पूछा जाता है कि what is BMI. BMI is body mass index. Clinical obesity is represented by body mass. हम क्या कर सकते हैं कि इससे ओबेसिटी का पता कर सकते हैं। BMI is calculated as the weight in KG divided by the height in metre. देखो मीटर स्क्वायर में तो हाइट होगी और वजन जो होगा आपका वो वेट केजी में होगा, ठीक है। इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हो बीएमआई। ओबेसिटी की कुछ कैटेगरी हैं जैसे ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री, पर ये आपको डिटेल में नहीं है तो आपको डिटेल में नहीं जाना, आप सिर्फ इतना से लिख देना ओबेसिटी की कुछ कैटेगरी होती है like grade one, grade two, grade three. Obesity is associated with many health complication, जैसे टाइप टू डायबिटीज। अगर आपको ओबेसिटी है तो आपको टाइप टू डायबिटीज होने के चांसेस हैं। टाइप टू डायबिटीज क्या होता है, जब मैं आपको डायबिटीज पढ़ाऊंगा पैथोफिजियोलॉजी में तो बहुत अच्छे से समझाऊंगा, फिलहाल थोड़ा सा समझ लो कि टाइप टू डायबिटीज क्या होता है कि हमारी पेनक्रियास में जो बीटा सेल है, पेनक्रियास की जो बीटा सेल है वो बनाती है इंसुलिन, ओके, और जो हमारी नॉर्मल सेल है वो ग्लूकोज लेती है। कब लेती है? जब इंसुलिन चाहे, क्योंकि इंसुलिन की वजह से ही ग्लूकोज का अंदर जाना होता है सेल के। पर इंसुलिन तो बन रहा है बॉडी में, फिर भी ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पाता। जब बॉडी में नॉर्मल इंसुलिन होता है तो भी ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पाता। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं टाइप टू डायबिटीज, मतलब इंसुलिन तो बन रहा है फिर भी ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पा रहा। तो आपको इस कंडीशन में क्या होगा, अगर ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जाएगा तो ब्लड में बढ़ जाएगा, इसलिए इस कंडीशन को हम बोलते हैं डायबिटीज टू, टाइप टू है, जहां पर इंसुलिन बन रहा है फिर भी सेल में ग्लूकोज नहीं जा पा रहा, मतलब सेल में ग्लूकोज की कमी और ब्लड में ग्लूकोज बहुत ज्यादा। वेलकम टू डायबिटीज, ठीक है। तो ओबेसिटी के साथ ये प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा स्ट्रोक, ब्रेन में स्ट्रोक आ सकता है, ठीक है। स्ट्रोक एक अलग से डिजीज दे रखी है आपको पैथोफिजियोलॉजी में, ये भी मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा, ये भी ओबेसिटी से हो जाता है।
Gall bladder disease, gall bladder में कई तरह की डिजीज हो जाती है ओबेसिटी से, तो ओबेसिटी से ये कई तरह की बड़ी बीमारियां हो जाती है। तो अगर आप इग्नोर करते हो ओबेसिटी को तो फिर बहुत दिक्कत आने वाली है। Hence treatment of obesity assume a lot of significance in the prevention of the disease. इसको लोड कर लीजिएगा आप, ये एल ओ टी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, hence treatment of obesity assume a lot of significance. अगर आप ओबेसिटी को ट्रीट करोगे, ओबेसिटी को अगर आप सही करोगे तो आपको बहुत सारा फायदा है इन सब डिजीज से बचने में, ठीक है। ये जो भी मैंने आपको ऊपर डिजीज बताई है, सारे डिजीज से आप कैसे बच सकते हो। आप ओबेस्ड मत हो तो फिर इन सब डिजीज के चांसेस बनेंगे ही नहीं। कॉजेस देखो, the imbalance of energy between the consume and use calorie in the major cause of obesity. तो देखो यहाँ पे इम्बैलेंसमेंट हो जाती है, जो भी आपने खाना खाया और कैलोरीज के बीच में इम्बैलेंसमेंट हो जाती है। कभी-कभी आप ज़्यादा भी खाते हो, ओवर आप खा रहे हो, आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे, आप बाहर का खाना ज़्यादा खा रहे हो, तो इन सब के चलते क्या होता है, आपको ओबेसिटी हो जाती है। Increase consumption of energy and fat rich food and reduce physical activity. वही बात आ गई ना कि फैट से भर भर के वाला खाना खा रहे हो आपके, जिसमें फैट बहुत ज़्यादा है, आप वो खा रहे हो, आप बहुत ज़्यादा खा रहे हो, आपकी कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, दिन भर बैठने का काम है, या आप हो आलसी, तो आप ओबेस्ट हो जाओगे। और अगर एक बार ओबेस्ट हो गए तो फिर इन सब कंडीशंस की प्रॉब्लम आएगी, ये सब कंडीशन हो सकती है आपको। और ये तो कुछ भी नहीं है, हार्ट अटैक के चांसेस भी बन सकते हैं, मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन भी हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। तो ओबेसिटी तो आनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। सिम्टम्स देखो, यहाँ पर देखो, increase BMI increase the risk of the following. देखो अगर आपको ओबेसिटी है तो आपको ये सिम्टम्स आने वाले हैं। सबसे पहला कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर, जैसा कि मैंने आपको बताया हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी। दूसरा डायबिटीज, तीसरा muscle skeleton disorder, skeletal muscle जो है उसके डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। एंडोमेट्रियम में कैंसर हो सकता है, ब्रेस्ट में कैंसर हो सकता है, ठीक है। Ovary, prostate, liver, gall bladder, इन सब में प्रॉब्लम आ सकती है, किडनी में प्रॉब्लम आ सकती है। मतलब आपको टोटली ओबेसिटी से प्रॉब्लम ही आ रही है, तो फिजिकली फिट रहो। देखो शरीर है तो सब कुछ है, तो फिजिकली फिट लेना जरूरी है, ठीक है। तो ये कुछ सिम्टम्स है यहाँ पे ओबेसिटी के। उससे पहले हमने देखा कॉजेस क्या हैं ओबेसिटी के, उससे पहले ये मेन बीमारीज हमने देखी, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, stroke, type 2 diabetes, gall bladder disorder, ठीक है। बीएमआई से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, weight in KG upon height in metre square. Now diagnosis and treatment देखते हैं। तो देखो डायग्नोसिस में दे रखा है most common method to determine obesity is calculation of BMI. जैसा कि मैंने आपको बोला बीएमआई कैलकुलेट करके हम ओबेसिटी का पता कर सकते हैं। बीएमआई क्या होती है? Weight in KG upon height. Height किसमें? मीटर स्क्वायर में। BMI is the indication of body fat determined by comparing body weight and height of individual. जैसे कि मैंने आपको बोला बॉडी वेट और हाइट का रेशियो होता है और उसमें हमें बीएमआई का पता लगता है। और बीएमआई हमें क्या बताता है? वो इंडिकेशन देता है कि बॉडी में कितना फैट है।
अब देखेंगे ओबेसिटी के treatment. Obesity can be controlled by reduction in consumption of fat and sugar rich food. आप फैट कम खाइए, शुगर रिच फूड कम खाइए, तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी ओबेसिटी की। Increase the consumption of fruit, vegetable और ग्रेन्स। फ्रूट खाइए, वेजिटेबल खाइए, ग्रेन्स खाइए, ना कि जाकर बाजार में फास्ट फूड खाना है। फास्ट फूड से तो प्रॉब्लम होगी क्योंकि वहाँ पर फैटी एसिड होगा। रेगुलर आपको फिजिकल एक्सरसाइज करनी पड़ेगी और एक और मैं आपको बता देता हूँ, प्रोटीन डाइट खानी पड़ेगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा प्रोटीन डाइट उतना ज़्यादा मेटाबॉलिज्म, उतना ज़्यादा एंजाइम का सिंथेसिस और उतने ही पतले आप, उतने ही फिट आप। ठीक है, तो ये था ओबेसिटी के ऊपर, जिसमें हमने देखा treatment, diagnosis, symptoms, causes, obesity से कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशन आ सकती है, ओबेसिटी के ग्रेड्स, ओबेसिटी कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे करते हैं बीएमआई से, बॉडी मास इंडेक्स से। नाउ देखा हमने ओबेसिटी की डेफिनेशन। तो ये था आज का आपका लेक्चर जिसमें हमने देखा कंप्लीट ओबेसिटी के बारे में। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। यहाँ पर आपका डिसऑर्डर ऑफ लिपिड मेटाबॉलिज्म खत्म हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर से अपन डीएमाइनेशन स्टार्ट करेंगे, तो बने रहिए, जुड़े रहिए। ये NOTES आपको TELEGRAM से मिल जाएंगे, तो मस्ट विजिट कीजिए TELEGRAM और डाउनलोड कर लीजिए सारे NOTES को। TELEGRAM की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगर आपका कोई भाई बंधु CLASS 10TH में है या इलेवन ट्वेल्थ में नीट की प्रिपरेशन कर रहा है, तो मैंने बायोलॉजी केमिस्ट्री के क्विक रिवीजन सीरीज और क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रखी है इलेवन ट्वेल्थ की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अपने जूनियर को सजेस्ट करें ताकि वो नीट क्रैक करें और अच्छे मार्क्स से करें। Have a nice day, thank you.